अगर आप नौकरी में हैं तो आप दुखी हैं, अगर आपको निकाल दिया जाए तो आप दुखी हैं, अगर आप शादी शुदा हैं तो आप दुखी हैं, अगर शादी नहीं हुई तो आप दुखी हैं, समस्या क्या है? ये वो चीजें हैं जिनकी आपने आकांशा की थी, जब वो चीजें हो रहे हैं जिनके आप अकांशा करते हैं, तो आप दुखी हो रहे हैं, इस पर गौर किया जाना चाहिए. जब हम ऐसे मुश्किल रिष्टों का सामना करते हैं, जहां दूसरे व्यक्ति को नजर अंदाज नहीं किया जा सकता, चाहे वैं बॉस हो या आपकी पत्नी, कई बार मैं कंट्रोल खो देथा हूँ, और ऐसा लगता है कि पूरा महौल मेरे खिलाफ साज़िश कर रहा है, क्या मैं स्थिती से खुद ही निपट सकता हूँ, क्या किसी और को दोश देना ठीक है, आपके हिसाब से, जीवन में सकरात्मक्ता वापिस राने का क्या तरीका है, देखिए इसके सबसे अच्छी बात ये है कि, आप उनमें से केवल एक का सामना करते हैं, या तो बॉस या पत्नी, कभी भी दोनों एक साथ नहीं होते, तो आप इधर उधर जा सकते हैं, सेना से जुड़े होने के कारण, आप कुछ समय के लिए पत्नी से बढ़ सकते हैं, और कुछ समय के लिए बॉस से बढ़ सकते हैं, दूसरी नौकरियों में उन्हें हर दिन दोनों का सामना करना पड़ता है, माफ कीजे, मैं यूही मजाग कर रहा हूँ, वैसे भी, देखिए, आप न तो अपनी पत्नी के बिना रह सकते हैं, और नहीं बॉस के बिना, दोनों आपके जीवन में जरूरी है, आपने करियर की तलाश की, और आपको नौकरी मिली, आपको एक बॉस मिल गया, आपने रिष्टे की तलाश की, आपकी शादी हुई और आपको पत्नी मिल गई, तो ये वो चीजें हैं जिनकी आपने अकांशा की थी, जब आपकी अकांशा पूरी हो गई, तो आप दुखी हो गए, इस पर गौर किया जाना चाहिए, ये पत्नी के बारे में नहीं है, ये बॉस के बारे में नहीं है, ये खुद के बारे में है, क्योंकि इनसान ऐसी स्थिती में आ चुका है, कि आप जहां भी उसे रखते हैं, वो दुखी होने का एक रास्ता खोज लेते हैं ऐसा हुआ एक दिन शंकरन पिलाई का अपनी पत्नी से बहुत बड़ा जगड़ा हो गया फिर गुसे में वो घर से निकला और शाम को चल दिया वो इधर उधर घूमता रहा, वो शहर के ठीक बाहर घूम रहा था ये जाने बिना कि किधर जाना है, क्या करना है क्योंकि तुरंद घर वापस जाना शोभा नहीं देता फिर उसने देखा एक साधू, एक सन्यासी बैठा हुआ था शाम या रात के लिए पेड़ के नीचे बैठ रहा था शंकरन पिल्लई ने देखा कि साधू काफी वेवस्थित था और बिना किसी परिशानी के लग रहा था पेड़ के नीचे वे अच्छे से बैठा था फिर वो उनके पास गया और कहा साधू माराज, बीवी बहुत परिशान दे रहा है कुछ शुलूब उपाय है तो बोलो साधू ने उसे ऐसे देखा बेवकूफ सुलूब उपाय है तो मैं क्यो साधू बनके यहां बैठ रहा हूँ देखिए हम कहते हैं जीवन एक गेंद के कर्तब जैसा है अगर आप अकेले हैं तो बस एक गेंद करना असान है आप दो हों तो दो गेंदे थोड़ा ज़ादा मुश्किल ज़ादा ध्यान देने की ज़रुरत होगी फिर आप चार हो गए आपके पास कर्तब करने के लिए चार गेंदे हैं अगर आपके पास एक भारतिय सेना हो तो आपके पास कर्तब करने के लिए दस हजार गेंदे होंगी तो आप कितनी गेंदों को खुशी से घुमा सकते हैं आपको उतनी ही गेंद उठानी चाहिए अगर आप खुद को समर्थ बनाए बिना अपनी गतिविधी को बढ़ाना चाहेंगे तो आपका काम ही आपको दुख देगा तो लोग एक देश की एक अंतराश्ट्रिय कंपनी के एक बड़े कारेकारी एक ग्लोबल CEO कुछ समय पहले मेरे पास आए और एक गहरी संकट की स्थिती में मुझसे कहा सद्गुरू मैं इसे नहीं जहेल सकता वो मुझ पर इतना दबाव डाल रहे हैं मैंने उनकी तरफ देखा और का ठीक है मेरी कामना है कि आपको निकाल दिया जाए उन्होंने का नहीं नहीं सद्गुरू आप क्या कह रहे हैं मैंने कहा रहे आप अपनी नौकरी को इतना जहेल रहे हैं मुझे यकीन है कि कई लोग आपकी जैसी नौकरी पाना चाहते हैं अगर आपको नौकरी से निकाल दिया जाए, तो आप खुशी से समुद्र तर्ट पे घूम सकते हैं, नहीं नहीं सद्गुरु मेरे साथ ऐसा मत करिये, अगर आप नौकरी में हैं, तो आप दुखी हैं, अगर आप शादी शुदा हैं, तो आप दुखी हैं, अगर शादी नह या नहीं, ये निश्यत रूप से मेरे बारे में है, जैसे कि मैंने पहले कहा, दुनिया आप पर क्या फेकती है, ये आप नहीं चुन सकते, लेकिन आप उससे जो बनाते हैं, वो 100 प्रतिशत आपका चुनाव है, कर्म का यही मतलब है, जब मैं कहता हूँ, मेरा जीवन, मेरा क पतनी जैसी भी है, बॉस जैसे भी है, आपके आसपास की दुनिया जैसी भी हर तरह की परिशानी हो रही है, लेकिन मैं इस एको वैसे ही रखता हूँ, जैसे मैं चाहता हूँ, मुझे पता है कि आपका दूसरे तरह के दूश्वन से सामना है, पर हम हर दिन हर तरह के लोग शायद ये उनके शरीर में मौझूद extra protein है, मुझे नहीं पता। पर वे लगातार हर तरह की चीज़ें करते हैं, हम जो कुछ भी करते हैं, उसमें हर तरह की रुकावटें डालते हैं, हम जो कुछ भी करते हैं वो बड़े पैमाने पर लोगों की खुशाली के लिए होता है लेकिन वे उसे पसंद नहीं करते मेरे खिलाफ अब भी लोग दुश्प्रचार कर रहे हैं कि पेड लगाना खतरनाक है ठीक है उनका स्तित्वे में होना ही खतरनाक है तो लोग आपके साथ क्या करते हैं दुनिया आपके साथ क्या करती है वो ऐसा ही होता है आप अपने लिए क्या करना चाहते हैं ये आपके हाथ में ये आपका कर्म है मेरा जीवन मेरा कर्म है कहने का यही मतलब है मैं जैसा हूँ वो 100% मेरा बनाया है कोई नहीं, कोई भी तै नहीं कर सकता कि मैं अभी कैसा रहूंगा, ये मैं ही तै करता हूँ कि मैं अभी कैसा हूँ अगर आप तै कर लें कि आप अभी कैसे हैं, तो क्या आप खुद को आनंदित रखेंगे या दुखी अगर आप इस सवाल का जवाब दे सकें हां इब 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 तर जाग रदे रवार